Good morning students Sai Ram नमो नमः। आज हम देखेंगे आपकी संस्कृत की एफ ए थ्री की रिवीजन पेपर पैटर्न के साथ। ओके आपको एफ ए थ्री में कौन सा कौन सा पोर्शन है? करण कारकम तृतीया विभक्ति ही। आफ्टर that संप्रदान कारकम चतुर्थी विभक्ति ही। वो दो लेसन है आपके। Lesson twelve lesson thirteen okay after that grammar में तत् प्रोनाउन उसके टेबल तत् पुल्लिंगम तत् स्त्रीलिंगम तत् नपुंसकलिंगम, कोई भी लाइन कंप्लीशन के लिए आ सकती है। और लुट लकार हो फ्यूचर टेंस तो उसके ऊपर क्वेश्चंस कैसे पूछे जाएँगे? मतलब पेपर पैटर्न आपकी क्या रहेगी, वो हम देखेंगे। क्वेश्चन नंबर वन इज़ अधोदत्तेषु वाक्येषु करणकारकं रूपं चिनुत। Choose the correct word with करणकारकम। करण कारकम मतलब क्या? तृतीया विभक्ति। याद रखो करण कारकम का मीनिंग तृतीया विभक्ति, क्योंकि कर्ता ने प्रथमा, कर्म को द्वितीया, संप्रदा सॉरी करण से क्या होगा? करण, कर्ता ने प्रथमा विभक्ति, कर्म को द्वितीया विभक्ति, करण से के द्वारा तृतीया विभक्ति मतलब करण कारकम से के द्वारा, वो याद रखना है, बाय और विथ। ये आपको question number one two marks के लिए रहेगा और ऐसे चार क्वेश्चन आएँगे। यहाँ पे मैंने रिवीजन में दो ही क्वेश्चंस डाले हैं, लेकिन ऐसे ही चार क्वेश्चंस आएँगे। वयम, देखो यहाँ पे वर्ड्स ऑलरेडी दिए हैं आपने, करण कारकम चिन्ह तो मतलब सिलेक्ट करना है। ये अगर ये सेंटेंस में करण कारकम रूप कौन सा है? वयम मुखेन वदामः, हम सब मुंह से बोलते हैं। ओके, तो यहाँ पे वयम मुखेन एंड वदामः तीन वर्ड्स है। इन तीनों वर्ड्स में से कौन सा वर्ड करण कारकम है? वयम मतलब we all, this is subject. मुखेन मुख से, देखो करण से के द्वारा, यहाँ पे तृतीया विभक्ति आई मुखेन, मुखम वर्ड ओरिजिनल वर्ड is मुखम, उसकी तृतीया मुखेन एंड वदामः बोलते हैं, बराबर। तो हमारा कौन सा वर्ड है यहाँ पे तृतीया वाला? मुखेन। करण कारकम मतलब आपने तृतीया विभक्ति वाला वर्ड सिलेक्ट करना है। सो our answer is मुखेन। तो आपने मुखेन को टिक करना है एग्जाम में, क्योंकि आपका एग्जाम एमसीक्यू पैटर्न है। अभी तक तो स्कूल में भी शायद आपका, आपको बुला के रिटर्न पेपर भी हो सकता है, लेकिन अभी हम ऐसे ही प्रैक्टिस लेंगे। ओके, मुखेन को टिक करना है। नेक्स्ट वन इज गीता द्विचक्रिकया गच्छति। गीता साइकिल से जाती है। कौन सा वर्ड है यहाँ पे करण कारकम?
द्विचक्रिकया। द्विचक्रिका मतलब बाइसिकल, बाइसिकल से, साइकिल से, विथ बाय the cycle, तो द्विचक्रिकया is the word करणकारकम, उसको टिक करना है। ओके, ये हमारा हुआ question number one. Question number two also depends on करणकारकम तृतीया विभक्ति, लेकिन ये क्या है, फिलअप है, वो हमने सिर्फ उसको सिलेक्ट करना था क्वेश्चन वन में, क्वेश्चन टू में फिलअप है। Complete the sentence with the correct with the correct करण कारक फॉर्म्स ऑफ the words. वयम डैश पश्यामः, हम सब देखते हैं। देखो देखते हैं हम नेत्रेण, नेत्रैः और नेत्राभ्याम। नेत्रेण is also Tritiya, but हम एक ही आंख से देखते हैं क्या? नहीं। नेत्राभ्याम दो आंखों से और नेत्र ही अनेक आंखों से। हम सब क्या करेंगे, दो आंखों से देखेंगे, हमें दो आंखें हैं, तो हमारा आंसर क्या आना चाहिए, वयम नेत्राभ्याम पश्यामः। सो हमने यहाँ पे कौन सा वर्ड टिक करना है, नेत्राभ्याम। ओके, सो ऐसे आपके दो क्वेश्चन रहेंगे दो मार्क्स के लिए। ओके, दो ही, एक क्वेश्चन को एक मार्क है और question number one is for half mark, वो, वो आपको टोटल टू मार्क्स, लेकिन चार क्वेश्चन आएंगे। सह डैश स्वागतम करोति। ओके, वह फूलों से स्वागत करता है। ओके, फूलों से, पुष्पैः, फूलों से, यहाँ पे तृतीया विभक्ति वाला वर्ड आपने उठाना है। पुष्पम तो द्वितीया हुई, पुष्पम पुष्पे पुष्पाणि, पुष्पम पुष्पे पुष्पाणि, प्रथमा द्वितीया, और पुष्पाणि इस बहुवचनम, तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या आना चाहिए, पुष्पैः, फूलों से। Okay, now question number three, same, अभी हमारा question one and two depends on करण कारकम तृतीया, क्वेश्चन थ्री एंड फोर वो डिपेंड्स ऑन संप्रदान कारकम चतुर्थी वाला। संप्रदान कारकम मतलब चतुर्थी याद रखनी है। ओके, करण कारकम तृतीया, संप्रदान कारकम चतुर्थी। तो क्या है, संप्रदान के लिए, किसके लिए, जिसको मिलता है उसकी चतुर्थी, हमने सीखा है। सेवकः बालिकायै जलम यच्छति। देखो दा यच्छ देना, सेवक नौकर बालिका के लिए पानी देता है, तो ये पानी किसके लिए, बालिका के लिए। तो यहाँ पे हमारा चतुर्थी विभक्ति वाला वर्ड कौन सा है, जलम, यच्छति और बालिका यही। चतुर्थी सोचना है आपने, जलम, यच्छति और बालिका यही में चतुर्थी कौन सी है, बालिका यही। सो it is संप्रदान कारकम, तो हमने टिक करना है बालिका यही। नेक्स्ट वन, जनाः धनाय विदेशं गच्छन्ति, लोग धन के लिए विदेश जाते हैं। देखो संप्रदान के लिए, धन के लिए, इजी है ना, धनाय is Chaturthi, जनाः एंड विदेशम is not Chaturthi विभक्ति। सो धनाय, our answer is धनाय, धन के लिए।
After that question number four, उचितैः संप्रदान रूपैः वाक्यानि पूरयत। चतुर्थी वाला वर्ड है उससे हमने वाक्यानि पूर्ण मतलब क्या करना है, complete the sentence with the correct संप्रदान कारक फॉर्म्स ऑफ the words. पिता डैश रूप्यकाणि यच्छति। पिता रुपये देते हैं किसको, पुत्र को। तो जिसको मिलता है उसकी चतुर्थी, मैंने आपको बोला था ये पुत्र के लिए है वो रुपीज, ओके, जिसको मिलता है उसकी चतुर्थी। तो पुत्र वर्ड की चतुर्थी पुत्रे, पुत्रस्य और पुत्राय, पुत्राय। सो our answer is पुत्राय। पिता पुत्राय रूप्यकाणि यच्छति। आपका राम का टेबल बाय हार्ट चाहिए, राम लता फल, तो ही आप ये करण कारकम एंड संप्रदान कारकम सॉल्व कर पाएंगे। तो राम की चतुर्थी रामाय, वैसे पुत्र की चतुर्थी पुत्राय। सो our answer is पुत्राय। आपने पुत्राय को टिक करना है। नेक्स्ट वन is सूदः, मतलब क्या, कुक। डैश भोजनम पचति, भोजन बनाता है, किसके लिए, लोगों के लिए। कौन सा वर्ड आएगा, जनः वर्ड, पुल्लिंग वर्ड, ओके। जनेभ्यः, लोगों के लिए, जनेभ्यः। जनम इज द्वितीया एंड जनेन इज तृतीया, here जनेभ्यः is चतुर्थी बहुवचनम। सूदः जो है हमारा कुक, वो लोगों के लिए भोजन बनाता है, ओके। तो जनेभ्यः is our right answer. After that our question number five, four questions for four marks. This is for, uh, this question depends on your pronoun. Pronoun कौन सा है आपको टेबल, तत्। तद एतत् किम सब है, लेकिन इस एग्जाम में तद आने वाला है। तो तत् पुल्लिंग स्त्रीलिंग नपुंसकलिंगम पे ये आपके चार फिलअप्स रहेंगे। तम तौ डैश, देखो तम पहले याद आपको ये पुल्लिंग है या स्त्रीलिंग है या नपुंसकलिंग है ये सोचना है। तम है तो देखो सह तौ ते तम तौ डैश द्वितीया, तो ये पुल्लिंग वाली लाइन है, तम तौ तान, ओके। आपके टेबल बाय हार्ट रहेंगे तो आप इजीली लिख पाएंगे। तो our answer is तान, तान को हमने टिक करना है। डैश ताभ्याम ताभ्यः चतुर्थी, ताभ्यः आया मतलब वो स्त्रीलिंग है, पुल्लिंग में तेभ्यः रहता है। तो देखो चतुर्थी वाली स्त्रीलिंग की लाइन आप बाय हार्ट चाहिए आपकी, क्या है, सा ते तहा प्रथमा, ताम ते तहा द्वितीया, तया ताभ्याम ताभिः तृतीया, तस्यै ताभ्याम ताभ्यः चतुर्थी। आंसर क्या आया हमारा, तस्यै। तो आपने वो लाइन पहले कौन सी पुल्लिंग है, स्त्रीलिंग है या नपुंसकलिंग वो पहचाननी है, बाद में आंसर डालना है, ओके। आपको इजीली पत, वो पता चल जाएगा। यहाँ पे देखो ताभ्यः है वो देख के पता चलता है ये चतुर्थी का, लेकिन स्त्रीलिंगम है। पुल्लिंग होता तो तेभ्यः आता, नपुंसकलिंग में भी तेभ्यः है, मतलब ये स्त्रीलिंगम है। पहले वाले में भी देखो तम तम तौ डैश, तो हमें पता चलता है वो पुल्लिंग ही है, सह तौ ते तम तौ तान, ओके। तो ये हम, हमने पहले लिंग पहचानना है और बाद में लाइन कंप्लीट करनी है। तस्यै ताभ्याम ताभ्यः चतुर्थी।
ऐसे चार क्वेश्चंस आएँगे। आफ्टर that आपको लुट लकार आने वाला है एग्ज़ाम में और संख्या भी आने वाली है वन टू फिफ्टी। ओके, याद रखो। लुट लकार में क्या है देखो, उचित ही लुट लकार रूप ही वाक्यानि पूरयत। Complete the following sentence with the correct लुट लकार फॉर्म्स ऑफ द रूट्स। लुट लकार का मीनिंग सबसे पहली बात फ्यूचर टेंस। तो यहाँ पे देखो फर्स्ट वन is त्वम पुस्तकम डैश। त्वम आया मतलब वो कौन सा पुरुष है? देखो any noun and pronoun it is प्रथम पुरुष। आफ्टर that मध्यम पुरुष त्वम युवाम यूयम वो सब्जेक्ट रहते हैं। और उत्तम पुरुष अहम आवाम वयम। तो ये त्वम है तो मध्यम पुरुष है। मध्यम पुरुष वाली लाइन सी याद रखो, वो हमने जो सीखा है इष्यति इष्यतः इष्यन्ति इष्यसि इष्यथः इष्यथ इष्यामि इष्यावः इष्यामः। तो त्वम है तो सी आएगा लास्ट में। तो पठिष्यसि पठिष्यथः पठिष्यथ, तो क्या होगा? त्वम पुस्तकम पठिष्यसि, तुम बुक पढ़ोगे, फ्यूचर टेंस है, you will read a book. Okay, पठिष्यतः तो यो युवाम के लिए और यूयम के लिए त्वम युवाम यूयम, त्वम के लिए पठिष्यसि आएगा, युवाम you both अगर रहेगा तो पठिष्यथः आएगा, यूयम you all तो पठिष्यथ आएगा। यहाँ पे त्वम है सब्जेक्ट तो पठिष्यसि लिखेंगे हम। ओके, त्वम पुस्तकम पठिष्यसि। After that next one is बालकौ दूरदर्शनम डैश। बालकौ इज द्विवचनम, प्रथम पुरुष द्विवचनम। देखो दृश्य पश्य धातु है, दृश्य पश्य उसका फ्यूचर टेंस द्रक्ष्यति द्रक्ष्यतः द्रक्ष्यन्ति उसका प्रथम पुरुष में। तो बालकः द्रक्ष्यति बालकौ द्रक्ष्यतः, बच्चे दूरदर्शन मतलब टेलीविज़न देखेंगे, दो बच्चे, two boys, okay, two boys will see the television. तो वहाँ पे हमारा आंसर क्या आएगा? बालकौ दूरदर्शनम द्रक्ष्यतः। Okay, next one, last question, उचितम संख्यावाची पदम चिनुत। Choose the correct number name in the Sanskrit. Four questions for four marks. Thirty seven दिया है, दो आपको तीन ऑप्शंस रहेंगे, उसमें से एक ऑप्शन राइट रहेगा और दूसरे दो रॉन्ग रहेंगे। फर्स्ट वन इज थर्टी सेवन को क्या बोलते हैं? आपने ये सब one two fifty by heart करके रखने हैं। सपत तरीशत लिखा है, सप्तत्रिंशत लिखा है, सप्तत्रिशत लिखा है, कौन सा राइट है? सेकंड वन सप्तत्रिंशत, तो उसको हमने टिक करना है सप्तत्रिंशत। आफ्टर that ट्वेंटी वन क्या बोलेंगे उसको? एकविंशति ही, एकाविंशति ही, एकाविंशति ही या एकविंशति। अगर आपने अच्छे से बाय हार्ट किए हैं, स्पेलिंग अच्छे से देखे हैं तो आप इजीली लिख पाएंगे एक विंशति ही। Our first answer is right. Okay, तो हमने यहाँ पे टिक करना है एक विंशति ही। यहाँ पे हमारी पेपर पैटर्न ख़त्म हो रही है। Question number one and two depends on करणकारकम तृतीया विभक्ति। Question number three and four depends on संप्रदान कारकम चतुर्थी विभक्ति। क्वेश्चन नंबर फाइव उसमें है हमारे प्रोनाउंस, तत् प्रोनाउंस के फिलअप्स, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, नपुंसकलिंगम। क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या आएगा? लुट लकार। एंड क्वेश्चन नंबर सेवन संख्या। ओके, यहाँ पे हमारी पेपर पैटर्न खत्म हो रही है। I think you understand this properly. Thank you. अच्छे से करना है सबने, अच्छे से स्टडी करनी है। All the best for your exams. Thank you.